नमस्कार दोस्तों भाईयों प्यारे किसान सात्यू स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे प्यारे से यूटूब चैनल इन्फोटेक फार्मिंग लिडर वे किसान सात्यू आज दिनां को चुकी है किसान सात्यू इस वीडियो को सुरू करने से पहले मेरा आप सभी अन दाता अन निर्माता और सभी मित्रों से भाईयों से प्यारे किसान भाईयों से निवेदन है अगर आपको हमारा वीडियो अगर अच्छा लगा हो हमारे दूहरा जानकारी देगे इस अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें छोटा सा कमेंड करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ ये साथ इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा लोगों तक WhatsApp के माध्यम से और Facebook के माध्यम से शेर जरूर करें तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं उसके पहले आप सबसे एक और निवेदन हैं आज ये हमारा जन्मेदीन इसलिए आप सभी से आशिरुवात की बड़ के रूप में और हमें चाहें आप हमें बर्धडे विश्णा करें लेकिन जैश्री राम या जैश्री महाकाल या फिर जैश्री शाम लिखना बिल्कुल भी ना भूले हम बाद करने वाले मत्रपरदेस की दो सबसे बड़ी मंडी इंदोर की चोईत्रा मंडियों शायापुर लसुन तीनों जिनसों की आमदानी इसे के साथ हमारी शाया पुरमंटी का शुरुवाती नीलामी का आज का ताजा भाव क्या रेट निकल कर आया है एक चीज और बहुत सारे जो है लोग बोलते हैं कि आप क्या भगवान है जो भविश्चिवानी कर देते हैं देखी भगवा भी है एसा कि एसा नहीं होता है हमने सोमा आपको लिखा था शैनिवार के जो वीडियो बनाया था उसमें हमने इस्पष्ट लिख दिया था थमनेल में कि सोमार से अच्छे दिन की शिरुवात जहां हमारी शाया पुरमंडी में शैनिवार के दिन 16 सुरुपे से उपर एक भ 12 सुरुपे से लगाके 17 सुरुपे के बीच में तो यह मानके चलें कि 5000 कट्टे के उपर भी के हैं 5 से 7000 कट्टे के उपर भी के हैं किसांसातियो इस रेट में तो ठीक है तो चलिए किसांसातियो वीडियो को शुरू कर लेते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे आवक की इंदो प्याच की आमदानी किसान साथ्यों पक्चीस अजार चटए के लगभग में मानके चण में अप इससे उपर ही हो सकते हैं बात करें किसान साथ्यों लसुन की दही से से ओपर भी विक्ष हो तो उसकी जानकरी अभी तक तो प्राप्त नहीं हुई है आगे जैसे ही होगी तो हमिंद्रो मंडी में आपको जानकरी उसकी देदेंगे क्योंकि पूरे फटफे नहीं गुम सकते हैं आज मेरा बड़े है तो उसमें कमेंट के इसाफसर समय नहीं मिल पा रहा मुझे और कुछ भी नहीं है इसलिए ज्यादा नहीं है सिर्फ एक दो फटबे गुम के काम हो जा बात कर लेते हैं किसांसातियों हम हमारा जो प्याज एमेल हमारा अलू तो आता नहीं शायव प्रमेंटि में बात कर लेते हैं प्याज के भाव की प्याज में खादू की अगर में बात करूज किसांसातियों तो हमारा 50 रुपे से लगा के देइसोर परती कंटे तक खादू जा रहा अब आतीबात गोल्टी की तो गोल्टी किसान सत्य हो हमारी 500 रुपër परती कुंटल से लगाकर हाजार रुपए में मिडियम क्यालिटी की हाजार रुपर परती कुंटल से लगाकर पंदरा सु रुपे में export quality गुल्टी विक रही है बात कर लेते हैं किसासाती हो गुल्टा प्याज की तो गुल्टा प्याज हमारा किसासाती हो 500 रुपे से लगा के 800-900, 1000 रुपे तक medium quality का और 1000 रुपे से लगा के 1600 रुपे, 1600 रुपे तक export quality का गुल्टा प्यक्राएं किसासाती हो अब हम बात कर लेते हैं किसासाती हो medium और मुक्कल प्याज की medium प्याज हमारा 800 रुपे से लगा के 1000 रुपे और मुक्कल प्याज हमारा 1000 से लगा के 1200 रुपे, extra super प्याज हमारा किसासाती हो 1200 रुपे से लगा के अठारा सो रुपए किसां सातियों 18 सो रुपस लगा के 2000 रुपए तक भी देखने को मिले हैं तो यह तो थी किसां सातियों जानकारी प्याज लसुन की और आज की आमदानी की ठीक है अब हम बात करेंगे किसां सातियों कि हमने सुमर को आपको एक वीडियो डाला था उसमें शनिवार से अच्छे दिन के आपको शुरुआत हो जाएगी शम्मार से आपके अच्छे दिन आने वाले हैं तो हमने क्या गलत बोला था हमने बिल्कु सक्ठी बोला अब फिर्व 횟र रिपोर्ट कि न करते हैं यह और बहुत करते हैं कि आप भगवान कर तेजी आएगी प्याज के भाव में प्याज इस बाद 60 रुपे भी पहुंश सकता है 70 रुपे भी पहुंश सकता है इसमें कोई दो मत की बात नहीं है लेकिन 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 इसके पिछे कुछ और वज़े भी है क्रिसिल की जो रिपोर्ट होती है वो होती है सभी मं तो है कि तेजी अभी ऊगस्ते महिने में आपका प्याज 25 पार हो इसमें कोई रूमत की बात नहीं होãy सप्टम्बर महिने में आपका जो 35ū пожस्सरुपे भी जा सकता है इसको बड़ी भाड नहीं है वह बढ़ी भारी जा सकता है अब आप बताएं मुझे कि अगर प्याज मालो अगर 25 रुपे पार हो गया और इसके बाद में आपने गोल्टा गोल्टी नहीं बेचे, आपका खादू नहीं बेचा आपका खरव क्लिटिका प्याज नहीं बेचा तो गलती किस किये आपकी आपने पुरा प्याज समाल के करता है तो आपको 80% प्याज निकाल देना चाहिए यह मेरा गणी थे मैं एसा ही करता हूँ और आप इस साल एसा ही करूँ हो पिछले साल नहीं किया था घटा गया था तीस उर्पे का भावाया मैंने नहीं वेचा जैसा ही भाव डाउन होने लगा फिर मंडियों में भेड होने लगी एकदम से तो मैंने 2700 रुपे में एक लौट निकाला था जो भरेवे थे कट्टे और फिर लाष्ट में 1700 रुपे और फिर 300 रुपे प्रती कुंडल में मित्रों से कि आप प्याज को एकदम से भरके ना रखें धीरे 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 निकालते नहीं उसको देखिए रोकेंगे तो खराब होगा और खराब होगा साथ में आपको घटा भी जाएगा पहली चीज प्याज का भाव जैसा ही 35 रुपे 40 रुपे पार्क करेगा और स प्याज मंगवा लेगी भारत के अंदर मैं आपको बता रहा हूं जरासी अफवा भी फिला दीना तो एक हजार उपर डाउन हो जाएगा ध्रडले से तो मेरा तो आप सबसे करबद निवेदान यहीं है कि आप प्याज को रोके नहीं दिरे दिरे निकाल लेते हैं निकालते सिर्फ अगर खोजदांगा बाडर के अगर बात करें तो सतर ट्रक का एक्सपोर्ट हुआ और छे गाडियां बैलेस ने रही शिर्फ अकेले खोजदांगा से सतर गाडियां एकसपोर्ट हुई है तो आप समझ सकते हैं कि पांचो बाडर से मिला करीवन दो सो गाडियों का एक्सपोर्ट हुआ है अब आप बात कर लेते हैं कि भाव में कितना अंतर देखने को मिला जहां हमारा जो नासिक का मेडियम मोटा जो प्याज है वो 40 रुपर तके पर आ गया था जो अभी 40 प्रति केजी के इसाब से जा रहा है रही बात हमारा जो इस चालीश टका की अगर हम बात करें तो 40 का मतलब क्या है चालीश टका मतलब यह मान के चले कि आप आठ आठ सोला आठ त्रह चोवीज आठ चुक बत्तिस रुपे यह निकि तीन हजार रुपर प्रति कुंटल में बांगला जेसमें हमारा प्याज गोल्टा गोल्टी एक्सपोर्ट हो रहा है उस इसाब से जो अभी भाव मिल रहा ह वो ठीक मिल रहा है कोई जादा भी नहीं मिल रहा है तो कम थोड़ा से कम है 200 से 300 रुपे का खाटा तो फिर भी है ठीक है अभी अगर साड़े 1800 विका है ना आज यह तो यह 222 रुपे बिकना चाहिए मेरे इसाफ से अगर 3000 वापे जा रहा है तो तो किसानों को फुल हो रहा है कि नेपाल एक एसा देश है कि हमारा आना जाना बिल्कुल एकदम फ्रियाफ कोश्ट है सिर्फ आप वोटर एडी लेकर चले जाएंगे तो आपको वोडर पार आप कर सकते हैं तो वहां पे ज्यादा खर्च नहीं है आने जाने में इसलिए हमारा नेपाल में भी ह प्रियाज का मई होता है आप खंडवा का माल पकड़ दीजिए उसी के साथ आपका महराष्ट-वंपूर नासिक साइट का जो प्याज होता है वही प्याज हमारा दूबई में एक्स्पोर्ट होता है वो जितने भी अमिरात के जितने भी देस से उन उन सभी देसों में वही चांदर देखने को नहीं मिलता है मैं आपको पहले नहीं मिलता है भुह कम आतरा कि साथ और अच चत्पिम मंगंस के हमारी भारवारा की सिली गूड़ी टाइप का से sms श्ही प्याजश प्पाताएं सिलीगुड़ी में पूरा का गोल्टा गोल्टी चलता है मातरा में तो अब बात के लेते हैं तो उत्तर प्रतेस में भी वहुत ज्यदा हमारा प्याज MP का जाता है तो परड़ाने की जरवत नहीं नहीं एक चरूर चीज बता देता हूं आपको इसी नमवबर महीने में मतलब इसी जातने की चुना हैं और आप मानरे की दो जर्ट 24 महीं लोग सभा का चुना होए तो उस करण से प्याज का जो रेट जैसे उपर जाएगा तो मोदी जी थोड़ा सब पकड़तों करेंगे इसलिए आप थोड़ा सावधान जरूर रहें में तो के रहां को प्याज का भाव 50 रुपए से उपर विकेगा लेकिन आपको अ जय हिन जय भारत वंदे मात्रम किसान सात्यों कमेंड जरूर करें और सब्सक्राइब जरूर करें